अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइड के साथ बिल्कुल फ्री आपके यहाँ? बयान लेना इनका इस हालत में? अब और होश में भी नहीं है ऐसे में वो क्या ही बोल पाई हो और क्या ही आप पूछेंगे? भयान लेना जरूरी है और कानून तो कानून है आप जानते है हाँ मैं जानता हूँ लेकिन आप थुरह दिल के बाद आईए अब यो बूलने की हालत में नहीं है ठीक है, आप बताईगे कितन दिर बाद आए अगर प्रॉपर होश में बाया चाहिए तो आप दू गंटे के बाद आए ठीक है, मैं दू गंटे बाद आता हूँ देखें, मही का पुरुतर के सो होश में नहीं है इसलिए उनका बयान अभी नहीं ले सकते हूँ सौरी लेकिन आपको एक्स्पेक्ट भी नहीं करना चाहिए देखें प्लीज अभी यह सब रहने दीजे ना एक इंस्पेक्टर, देखें उस उस बच्चे की हालत बहुत खराब है आप प्लीज समझने की कोशश कीजे उस बच्ची को आराम की जवरत है फिसिकली भी और मेंटली भी वो दिल और थिमाग दोनों से बहुत परिशान है प्लीज उसे आराम करने दीजे बच्ची ने खुद की जान लेने की कोशिश की है ना जाने क्या गुजरी होगी उस पर किस हालत में होगी कुछ पता नहीं की देखिए हम समझ थे लेकिन कानून के भी कुछ नियम है जो आप लोगों के अच्छा ही के लिए बनाए गए इंस्टेक्टर साब उसके लिए आप परेशान मत हुए मैं आपको प्रोमिस करता हूँ कि जैसे मेरी बेटी ठीक हो जाए कि मैं खुद उसको पुली स्टेशन लेका हूँगा ब्यान लेने के लिए बस मेरी बेटी ठीक हो जाए देखिए मैडम अब रोहे मत अबने आपको संबली इस्पेंटर साब रिली सुरी लेकिन मॉम कंट्रोल नहीं कर पारी है कुद अब मा है वह रो रोके सुबा से परिशान है क्योंकि जो हो रहा है वो गलत तो हो रहा है जो गलत हो रहे है उसी को ठीक करने आए यह अब आगे किसी के साथ गलत होने नहीं देंगे बिलकुल हमारा तो काम ही है गलत होने से रोकना और जिसने गलत किया है उसे सजा देना इसे बात बताईए आप लोगों में से रनवीर कॉली को कौन जानता है कोई बता सकता है कि उसका एडर्स क्या है सर, मेरा नाम रनवीर कोली के है कि मैं downstairs ओवा या इच्छा तो आप है यह वात्स रॉंग इंस्पेक् kendर मैं रनवीर का पेता हूँ दिक्रम कोली हाँ, पताज भाए ना क्या बात है मैं मैं उसकी मा क्ल़ भी कोली कर में उसकी दादीन हूँ पताईए क्या बात है क्या हुआ क्या है जो हुआ है उसके लिए आपको मेरे साथ पुली स्टेशन चलना बड़ेगा आप हमारे साथ पुली स्टेशन चलिए मुझे आपके साथ पुली स्टेशन क्यों मुझे क्यों लेके जा रहे हैं हम आपको अरेश्ट करें